तो बच्चो तुमें एक पंक्तियां कुछ पंक्तियां हम सुनाने जा रहे हैं सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है क्या तुम बता सकते हो यह पंक्ति किस ने लिखी है राम प्रसाद विस्मिल जी ने बिलकुल आदि जैते हा है राम प्रसाद विस्मिल जी कौन थे राम qa और जै चर्चति का रहे तेश पर राज थाए वह और ने का शाशन चलता था थाड़ बखुट सारे प्राम ने उन्से अपने देश को अपनी भारात हम स्कुमक्त करॉने के लिए काम किया था क्या कुछ और कुछ और करांतिकारियों के नाम बता सकते हो हाँ बताइए चंचे का आजाद भगत सेंग सुक्दे राम प्रसाद बिस्मिल जी बहुत अच्छे और भी बहुत सारे लोग थे जिन्होंने देश को आजाद कराने के लिए काम किया था दो तरह की लोग थे एक त तो ये जो है कांतिकारी लोग ये जब करते थे तो राम प्रसाद बिस्मिल जी को फासी की सज़ा अब सुनाई गई थी तो इन्होंने अपनी मा को एक पत्र लिखा था मा की याद करते हुए उनको धानस बनाते हुए कि उन्हें जब अपने जवान बेटी की मृत्यू की ख तुमें तो पता ही है बच्चो कि कहते है ना मा जो है वो सबसे उचास्थान होता उसका जननी जन्म भूमिष्च स्वरगाद अपिगरियसी ठीक है मा और मात्र भूमि का स्थान दोनू ही सर्वश्रेष्ट माना गया है तो इसी बात को इस पार्ट में राम प्रसाद विस् यह हुआ था चार जून अठारा सो सताननबे हिस्वी में मैन पुली में हुआ था और यह एक अच्छे बेटे थे मा के बहुत अच्छे बेटे थे संसकारी बेटे और जब यह पत्र लिख रहे तो नहीं याद आई कि मेरी मा की शादी जो हुई थी बस ग्यारा वर्ष की उ अच्छ करते करते उन्होंने पढ़ना लिखना सीखा और अपने संसकारों से अपने विचारों से अपनी जो जो उन्होंने पढ़ लिख के सीखा था उससे जो उन्होंने अपने बेटे को बनाया तो वो एक बहुत अच्छे संसकारी पुरुष बने जिन्होंने सीखा कि मा मा की इज़त करनी चाहिए, अपने देश के लिए सब कुछ करना चाहिए, धर्म के मार्ग पर चलना चाहिए, यानि उनका आत्मिक विकास किया, चारित्रिक विकास किया, साथी साथ, देश की सेवा, देश भक्ती की भावना भी उनमें कूट-कूट के भरी, वो यह सारे संसक कि आज मैं देश की काम आ रहा हूँ, देश के लिए अपने जान कुर्बान करने जा रहा हूँ, मुझे फासी की स्था मिल रही है, और मैं हस्ते हस्ते इसको चूमूँगा फासी के फंदे को, और ये संसकार, ये हिम्मत, ये साहस किस ने दी थी उनमें? माने उनकी माने है ना और उन्होंने ये बताए कि जब मैं मृत्यू को चूमूंगा तो इस मत्र में उन्होंने लिखा था कि आप मुझे आशिर्वाद दीजे कि मैं उसमें जरा सा भी टगबंगा हूं नहीं यहीं मैं अंदर से विचलीत नहूं हस्ते हस्ते मैं फासी पर चड़ जाओं और देश के लिए अपना सर्वस्व कुर्बान करूं लेकिन उनकी एक इच्छा रह गई थी क्या थी वो इच्छा चर्णों की सेवा कि मैं देश की सेवा तो आपके संस्कारों के मताबिक करो लेकिन मैं मा की सेवा बहुत दिनों तक करना चाहता था जो मैं नहीं कर पाया और उसके रिड से मैं कभी मुक्त नहीं हो पाऊंगा इसका दुख उन्हें हमेशा रहा बाकि तो उन्हें कुछ चाहिए ही नहीं था अधान का लालज था ना आश्वर ना किसी और चीज़ का है ना तो ये पाट तो उमनों ने कल पढ़ाई था तो चलो आज हम लोग ये हम रामप्रसाद विस्मिल जी यह थे ना कितने अच्छे सुन्दर से पुरुष्टे ना जवान पुरुष्टे उन्होंने हस्ते हस्ते अपना जीवन माता भारत माता की जर्मों पर समर्पित कर दिया था तो ऐसे देश भक्तों की कारणी आज हमारा देश जो है वो आजाद है और हम सब खुली हवा में सास ले सकते हमारे पास अपने अधिकार है हमारे पास अपना देश है हमारे अपने नियम कानून है और हम स जब कुछ करने के लिए स्वतंत्र है, भूलता स्वतंत्र है, तो चलिए अब इस पाट के कुछ शब्दार्थ हम लोग दोरा लेते हैं, है ना, तो चलिए हम शब्द बोल रहे हैं, आप लोग इस कार्थ बताईगा, नितान्त कार्थ है, एकदम बिलकुल, सद्रिश, समान, पयवस्ता, इntजाम, अक्शर, बोथ, वर्ण ग्यान, अक्षे पहचानना, अवलोकन, देखना निरिख न करना, किसी का अवलोकन का देख रही है वारतालाब, बातचीत, निर्वाः पूरा किया जाना- गुजढारा ुज्ढाो। जनम दात्री, जन्म देने वाली मा, परिशोध, रिड का बुपनाँ चुकता , तुसे परिशोध कहते हैं, अवर्णनि योगिना हो हो, यह योगिना हो यह वर्णन से भी ऊपर की चीज़ हो अवर्न नहीं है, त्रिश्णा, लोब, बिल्कुल ठीक बच्चों, तो ये सारे आप शब्दार अच्छे से और कंठस्त कर लिजेगा, तो आप इस पाट को और अच्छे से समझेंगे, अच्छा, अब आपको पता है, कि जो संदी होती है, संदी का मतलब होता है, दो शब्द विच्चेत करेंगे, मतलब ये जो संदी है, इसको हम विच्चेत करके दो अलग-अलग शब्द, जिनको जोड के ये शब्द बना है, उसको अलग करेंगे, परमात्मा को जब हम संदी करेंगे, विच्चेत करेंगे इसका, तो परम प्लस आत्मा, परम प्लस आत्मा, और आ यन संदी भूजनादी, भूजन प्लस आदी इसमे भी आ प्लस आ मिला है, और ये भी कौन से ढ़िख संदी सदा प्लस एफ या और ए बराबर एफ बन गया है और यह हो गया व्रिद्धी संधी शिक्षा अधी इसमें भी आ और आ मिला है इसलिए यहां पर कौन से संधी बहुत अच्छे बच्चों तो यह तो हमने सीखी कुछ संधिया अब इस पाठ से पराधारे कुछ आप से प्रशन उत्तर पूछे यहस दिधी तो आपका नाम क्या है प्रिया प्रिया तो हमें बताएगी सारे प्रशन के उत्तर अच्छे समझ में आ गया है पाठ तो विस्मेल की मा का विवा किस उम्र मे विल्कुल सही वो ग्यारा वर्ष की उम्मे शादी करके साजापुर से मैनपूरी आई थी विसमिल की मांक ने पढ़ना लिखना कैसे सीखा था कौन बताएगा हाँ बताएगा राम प्रसाद विसमिल जी के जिम पांच या साथ वर्षो बाद उन्होंने पढ़ना लिखना अपने पढ़ाईज लिखती थी उसको बढ़न बहुत अक्षर बहुत करती थी यानि कुल मिला की कैसे करती थी अगर इसका उत्तर संशेप में देंगे तो विसमिल की माने पढ़ना लिखना कैसे सीखा विसमिल की मा में अपने आप ही पढ़ने लिखनी इक्षा यानि शौ इन घर के स्कूल नहीं गई किसी आपचार एक सिक्षा को प्रापनी किया घर में ही लोगों से एक दूसरे से करते हुए उन्होंने काम करते हुए घर के सारे अपने करतावे निर्वा करते हुए पढ़ाय लिखाई सीख लिए लिए विवा के समय विस्मिल की मा क्या थी अशि अपने अपने बढ़ाय लिखाई करके उन्होंने अपने अंदर के जो गुण थे अपनी अपनी अपने बेटे रहाप्रसाथ विश्मिल के अंदर डाला और उन्हें एक संसकारी और देश भक्त नाकरिक बनाया जी दी तो इसी तरह आप भी बनेंगे देश भक्त जी दी अ आप अपनी मा से ब्यार करते है ना जी दी तो जो ये संसकार होते है जो मा आपको सीख देती है उनको बहुत ध्यान से सीखना चाहिए वो आपको समझना चाहिए क्योंकि हर मा अपने बच्चे को बहुत अच्छा ना अगर एक संसकार वान पुरश बना हुआ देखना चाह तो चलिए, हम लोग अगली बार फिर कुछ और पाट पढ़ेंगे, कुछ और बाते बताएंगे।